प्रभेश्व मसीए के नाम से आप सब लोगों को दन्यवाद प्रेरितों का कम 27 अध्याई उसका 22 वच्छन, अगस्ट का महेना परमेश्वर का एक वच्छन हम सभों के लिए है, जी हाँ, दबुका फैंट 27 वर्स 22, पावलुस को जो है और उसके साथ कई लोगों को जब बंदी बना कर नाव में रख कर जब इटिली के तरफ जर निकल ज जो है और एक बड़ी हवा उस नाव को जो है घेर लेता है और शुरुवात में पावलुस कहता है कि मेरे बात को सुनिये नहीं तो हमारा जान और ये नाव जो है सब तूट जाएगा मगर उस नाव का जो मालिक है उस नाव को जो चलाने वाले हैं वो बात नहीं सुनते हैं और उसके बाद में एक बड़ी मुसीबत में जो है वो पुरा नाव और दोसों से भी जादा लोग जो है उस नाव में जो है आंदी तुफानों से गेर कर एक बड़ी मुसीबत उस नाव के उपर आ जाता है यहां तक आ जाता है कि मतलब मौत का सामना वो लोग करते रहते हैं, भूके रहते हैं, कम से कम 14 दिन तक वहां पे वे लोग भूके रहते हैं, तुफानों का सामना कर रहे हैं, जिंदगी और मौत के बीच में लड़ रहे हैं उन आलातों में पावलुस जो है एक वचन को, एक बात को उस नाव में जो लोग हैं, उस नाव के माली को, उस नाव को चलाने वाले को कहता है, और वो बात यह अगस्ट का महिना परमेश्वर हमसे भी, हमारे जिंदगीयों से भी परमेश्वर वो कहना चाता है, हमारे हमारे जिन्दगियों में परमिश्वर वो दिखाना भी चाहता है, आयलान करना चाहता है, और परमिश्वर का वादा जो है, हो सकता है कि इस समय में आपका जिन्दगी का नाव, आपका सेवकाई का नाव, आपका परिवार का नाव, आपका नौकरी का नाव, या आपका बिजनस का जो नाव है तुफानों के बीच में घेरा हुआ है मंजिल दिखाईने दे रहा है जिंदगे और मौत के बीच में आप लड़ रहे हैं बविश दिखाईने दे रहा है बीच रात है अंधेरा है निराशा है चिंता है मुसीबतों को तुफान हो सकता है कि समय में आपके जिंद और वो जो है प्रेरुतों का काम 27-22 में लिखा गया है, परन्तो अब मैं तुम्हें समझाता हूँ कि धारस बांदो, धैरे से रहना, तुफानों के बीच में धारस बांदो, तुफानों के बीच में धैरे से रहना, हो सकता है कि अंधेरा है, हो सकता है कि जिंदगी और मौत क विच में लड़ रहे हैं हो सकता है कि निराश्य है हो सकता है कि खाना नहीं है जिंदगी के चुनवतीयों का सामना आप कर रहे हैं फिर भी परमेष्वर का वच्छन यह अगस्ट के महिने में हमें धैरे दे रहा है कि भीघरे से ठैरे से रहना धारस रहना, डरने मत जाना क्यूंकि तुम में से किसी के प्रान की हानी ना होगी जी हाँ, ये अगस्ट का महने का वादा है तुम में से किसी का प्रान की हानी नहीं होगी No one will die in this boat, hallelujah जी हाँ, मेरे प्यारों, ये अगस्ट के महने में परमेश्वर आपको वादा कर रहा है हो सकता है कि तुफान है, हो सकता है कि अंधेरा है हो सकता है कि खाना नहीं है हो सकता है कि जुन्दगी और मौट जो है सामने खड़ा है फिर भी परमेश्वर वादा कर रहा है डरने मत जाना, चिंता मत करना धाडस बांदो, दैरे से रहो, क्योंकि तुम्हारा प्रान का हानी नहीं होएगा, no one will die, परमिश्वर का बचन कहता है, तुम नहीं मरोगे, hallelujah, yes, you will never die, you will never die, आप नहीं मरोगे, आपका प्रान का हानी नहीं होएगा, तुफान दिख रहे हैं, मगर प्रान का हानी नहीं होए हैं, फिर भी प्रान का हानी नहीं होएगा, खाना नहीं है, चुनोतियां हैं, फिर भी प्रान का हानी नहीं होएगा, क्योंकि तुम्हारा प्रान का रखवाला, जो येश्व मसी है, वो आपके साथ है, आपको धैरे दे रहा है, आपके डर से आपको आज़ाद कर रहा है, तो अगस्ट का ये महिना, तुम्हारा प्रान का हानी नहीं होएगा, चिंताइएं हैं, चुनवतियां हैं, फिर भी मढ़ डरना, आपके प्रान के हानी को, आपके प्रान को कोई छू नहीं सकेगा, आयूब के बारे में प्रमिश्वर शायतान को कहता है, तुम कुछ भी कर ले, मगर उसके प्रान को छूने मज जाना, प्रमिश्वर ने आगया दिया है, आपका प्रान को कुछ नहीं होएगा, तो मुसिबतों को देख कर डरने मज जाना, दाडस में रहना, आपका प्रान को हानी नहीं होएगा, यू विल नेवर डाई, यू विल बिब्लेस, यू विल बिफलरेश, यू विल सी और ब्राइट फ्यूचर,